हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, टेलीग्राम पे अगर आप लोग मेरे से ऑलरेडी ज्वाइन है तो आप लोग देख रहे होंगे मॉर्निंग से हम लोग कंटिन्यूअस बात कर रहे हैं डिप के बारे में, जहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन आई है वो सारी मैंने आप लोगों को शेयर की। एक्चुअली मैं बाहर था, जिस वजह से ये जो वीडियो है हम लोग यहाँ पे नहीं देख पाए हैं। तो करंटली गाइस बात करें, एक डिप आया है बड़ा, और जब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ तो बिटकॉइन अभी चल रहा है 44,700 की रेंज के बीच में। यहाँ पे अगर आप गाइस मेरे वीडियोस देखते हैं तो मैं आप लोगों को काफ़ी टाइम से यही चीज़ बता रहा हूँ कि फ़िलहाल बिटकॉइन में वॉल्यूम नहीं है, और अगर वॉल्यूम नहीं है तो वो नीचे जाएगा ही जाएगा। 48,000 के लेवल को अगर सस्टेन नहीं करेगा तो नीचे जाएगा ही जाएगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आई है जो आप लोग सोच रहे हैं कि यार ये सडन डिप आया क्यों है। अगर आप लोगों को ध्यान होगा, हम लोगों ने एक वीडियो किया था गोल्डन क्रॉस के बारे में, तो वहां पे भी हम लोगों ने यही चीज़ देखी थी कि जब भी गोल्डन क्रॉस होता है उसके टाइम बाद एक डिप हमें देखने को मिलता है, और उस डिप के बाद हमें एक बड़ा पंप देखने को मिलता है। सो, अगर यहां देखें कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है, क्योंकि कुछ चीज़ें मैंने देखी हैं, कुछ न्यूज़ आ रही हैं कि बाइनेंस की तरफ से है, यूएस में कुछ न्यूज़ हो रही है, पर अगर आप देखें तो वो सारी की सारी न्यूज़ कल की हैं, वो रात में सब हुआ है। अगर उन न्यूज़ की वजह से कोई पैनिक अटैक होता तो वो रात में होता, वो 12 घंटे बाद जाके नहीं होगा। यहाँ पे दो चीज़ें जो मुझे पर्सनली समझ में आ रही हैं। एक, अगर आप लोग चलें इधर तो मैंने एक ट्वीट जो था इसका स्क्रीनशॉट टेलीग्राम पे मेरे डाला था, जहाँ पे एल सल्वाडोर की तरफ से न्यूज़ आई है। उन्होंने बोला है कि इन्होंने 150 बीटीसी खरीदे हैं और टोटल अब इनके पास 700 यहाँ पे बीटीसी कॉइन हो गए हैं। तो मे बी जो मुझे समझ में आ रहा है यहाँ पे कि जो डिप आया है, इस डिप को शायद लाने के पीछे का वेल्स का रीजन रहा होगा, वो आए होंगे, उन्होंने डंप कर दिया होगा कि एक बार जब मार्केट ऊपर पंप जा ही रहा है तो इसको फिर से एक बार नीचे डंप करे, क्योंकि इसके अलावा कोई भी ऐसी न्यूज़ अभी नहीं आई है। जो भी मार्केट में न्यूज़ है, नेगेटिव न्यूज़ बहुत सारी इस समय मार्केट में चल रही है, पर सब 12 घंटे पहले की हैं। पिछले 12 घंटे में जितना मेरे नॉलेज में, जितना मैंने रिसर्च किया, कोई भी नेगेटिव न्यूज़ नहीं है। तो बिना नेगेटिव न्यूज़ के इतना बड़ा डंप जो है हमें देखने को नहीं मिल सकता। पहले वाला भी डंप आया था, वो टाइम पे भी कोई किसी के पास न्यूज़ नहीं थी कि वो डंप क्यों आया, और एंड में यही चीज़ आई कि वेल्स ने सारा का सारा जो डंप किया जिससे कि वो नीचे जाके ले सके, और वही चीज़ यहाँ पे हुई है। पर यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ एक और भी है जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बोला, वो है गोल्डन क्रॉस। तो इसके वजह से भी हर बार ये एक इतिहास रहा है इस बात का, जब जब ये होता है उसके बाद एक डिप हमें देखने को मिलता ही है, और उस डिप के बाद चीज़ें करेक्ट होती हैं। तो पैनिक मत लीजिएगा, यहाँ पे एक टाइम बीन के लिए आपको ये दिख रहा है क्योंकि बीटीसी नीचे आया है, क्योंकि बीटीसी को अपने को करेक्ट करना है यहाँ पे। जब तक वो अपने को करेक्ट नहीं करेगा तब तक आपको यहाँ पे कुछ अच्छा रिजल्ट जो है वो लॉन्ग रन पे देखने को नहीं मिलेगा। थोड़ी देर पहले ये 45,500 600 पे चल रहा था, तब भी मैंने एक आप लोगों को यही मैसेज किया था कि यार मार्केट जो है वो डिप की तरफ जाने वाला है, अपनी जो बाय लिस्ट है उसके साथ आप रेडी रहें। इसीलिए मैं आप लोगों को बोल बार बार बोलता हूँ कि टेलीग्राम के ऊपर आप मुझे ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि कुछ भी अर्जेंट अपडेट होता है वो सब हम लोग टेलीग्राम के ऊपर ही शेयर करते हैं। इसके अलावा मैंने कुछ कॉल्स भी आप लोगों को बोले थे कि अगर आप लोगों को बाइंग करनी है तो ये कुछ कॉइन है जिन पे आप देख सकते हो जिनका जो प्राइस है वो ऑलरेडी जो है यहाँ पे काफ़ी कम की तरफ जा रहा है। तो पैनिक होने की हमें ज़रूरत नहीं है। हमेशा से मैं आपको बोलता हूँ, नुकसान सिर्फ उसको होता है जो सेल करता है, जो सेल नहीं करता, होल्ड करता है, उसको लॉन्ग रन पे डेफिनेटली फ़ायदा होता है। तो अगर फ़ायदा चाहते हैं तो पैनिक में बताइएगा, सेल मत करिएगा, होल्ड करिएगा। ओवर ऑफ टाइम पीरियड बाद अगर ये डिप आया है तो पंप भी जाएगा। अगर आप यहाँ पे भी देखें तो यही डिप यहाँ पे था। ये अगर यहाँ पे हम चले तो तेरह तारीख की बात है, हम लोग यहीं पे थे जब हम डाउन में गए थे। इसके बाद फिर से हमें एक ऊपर पंप देखने को मिला, यहाँ पे भी देखेगा। तो पैनिक मत होइएगा, अननेसेसरी का कुछ चीज़ें अपनी सेल करना स्टार्ट मत कर दीजिएगा, जिससे और ज़्यादा क्रिटिकल जो है मार्केट में एटमॉस्फेयर बन जाएगा। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा स्कैमर्स के जो चैनल है वो यहाँ पे ऑलरेडी बने हुए हैं, तो उनसे बच के रहिएगा। हैंडल मेरा जो है उसे ध्यान से देख लीजिए, उसी से आप ज्वाइन करिएगा। ये हमारा चैनल है Crypto with Vishal underscore official. आपको एक ऑफिशियल वन भी मिलेगा, ये मेरा चैनल नहीं है, इसको इग्नोर करिएगा, खाली जो ऑफिशियल है वो चैनल है। Thank you friends.